Hello students, welcome to Gtech poly. So बच्चों स्टार्ट करते हैं अपना नेक्स्ट लेक्चर जिसमें हम पढ़ेंगे Construction of Cam और भी अच्छे से कुछ नए तरीके से, क्योंकि लास्ट टाइम जिस तरीके से हमने आपको पढ़ाया बोर्ड पर शायद कुछ बच्चों को वो चीज समझ में नहीं आ पाई या आप सिस्टमेटिक उस चीज को पकड़ नहीं पा रहे और पेन पेपर पे समझाना पॉसिबल नहीं है। तो कुछ ऐसा करेंगे जिससे बड़ा सिस्टमेटिकली हम उस चीज को समझें और सबको समझ में भी आए कैसे बन रहा है। और सबसे बड़ी बात, इस मेथड से बनेगा भी एकदम एक्यूरेट। बस आपको एक पेन, पेपर और स्केल लेकर के मेरे साथ बैठ जाना है और साथ-साथ बनाते जाना है। उससे पहले स्टार्ट करने से पहले एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि लास्ट हमने लेक्चर में पढ़ा क्या था, वो एक बार मैं आपको बता देता हूं। हमने पढ़ा बेस सर्किल। बेस सर्किल हम सब हम सब जान गए अब क्या होता है, सबसे छोटा सर्किल जिस पर क्या होता है कैम की पूरी प्रोफाइल डिपेंड करती है, है ना। सबसे छोटा जो ये सर्किल है यही बेस सर्किल है और क्वेश्चन में भी बच्चों आपको ये बेस सर्किल के नाम से ही देगा और इसकी रेडियस देगा कि जो मिनिमम रेडियस है बेस सर्किल की वो इतनी है, उसी हिसाब से आप बेस सर्किल को बनाएंगे, then cam को डिजाइन करेंगे। दूसरा होता है angle of ascent. Angle of ascent का क्या मतलब होता है? एंगल ऑफ एसेंट का मतलब होता है follower का ऊपर जाना, follower का ऊपर उठना, उसको बोलते हैं angle of ascent. Angle of descent, follower का नीचे आना, न्यूनतम स्थिति पर आना, अपनी जो जहां से शुरू किया था उसने वहीं पर वापस आता है ना follower. जब ये follower ऊपर जाता है तो एक टाइम में नीचे भी तो आता है, जब ये नीचे आता है जितने एंगल तक ये नीचे आता है उसको बोलते हैं एंगल ऑफ डिसेंट। उसके बाद बात करते हैं एंगल ऑफ ड्वेल। तो ये वाला जो पोर्शन है बच्चों जिसमें क्या होता है, ये follower मूव तो करता है लेकिन अपनी फिक्स पोजीशन पर मूव करता है, ना तो ऊपर मूव करेगा ना नीचे मूव करेगा, सिर्फ यहीं पर मूव करता रहेगा इस जगह। इसका क्या होगा, इसमें मोशन तो होगा लेकिन इसकी पोजीशन ऊपर नीचे चेंज नहीं होगी, स्थिर रहेगा अपनी जगह पर। उसी चीज को हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ ड्वेल बोलते हैं। ठीक है, यह हुआ हमारा रिवीजन। अब हम पढ़ेंगे Construction of Cam. Cam का कंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे। कैम का कंस्ट्रक्शन करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले हम यूनिफॉर्म वेलोसिटी के लिए पढ़ेंगे। ठीक है, जो हमारा follower है वो मूव कर रहा है यूनिफॉर्म वेलोसिटी से। यूनिफॉर्म वेलोसिटी का क्या मतलब होता है वो समझिए। यूनिफॉर्म वेलोसिटी का मतलब होता है धीरे धीरे मूव करना, धीरे धीरे पोजीशन चेंज करना। क्या कर रहा है, एक पोजीशन अगर कैम है सपोज, एक बार जो follower है ये नाइफ एज follower है, ठीक है, नीचे से नुकीला है, एक बार ये यहां पर है, फिर ये थोड़ा और ऊपर गया, फिर ये थोड़ा और ऊपर गया, धीरे धीरे क्या कर रहा है, ऊपर जा रहा है। इसी को अब यहां से जो मैं पॉइंट्स लगाऊंगा वो इस तरीके से लगाऊंगा। तो ये कौन सा एंगल है, ये है एंगल ऑफ एसेंट, ये है एंगल ऑफ एसेंट। इसी को एंगल ऑफ एसेंट बोलते हैं। धीरे धीरे ऊपर जा रहा है, that means uniform velocity से मूव कर रहा है। ठीक है, इसको रेडियल कैम कंस्ट्रक्शन भी बोला जाता है, याद रखना। ठीक है, अब देखो इसको जब डिजाइन करेंगे तो एक क्वेश्चन ले लेते हैं, क्वेश्चन की हेल्प से डिजाइन करेंगे जिससे बड़ा आसान हो जाएगा और आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं अपनी बुक का इसकी हेल्प से। अगर ये क्वेश्चन आपने सीख लिया सॉल्व करना तो बुक में जितने भी क्वेश्चंस हैं आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे, उसमें डिजाइन करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखो क्वेश्चन क्या है बच्चों, क्वेश्चन हमारा वही है, लास्ट लेक्चर वाला ही क्वेश्चन हमने लिया है सेम, कि किसी कैम की सहायता से झुरदार follower पाश्चात गति कर रहा है। ठीक है, यानी कि कौन सा follower है, नाइफ एज follower है, झुरदार follower है। अब ये पश्चात गति कर रहा है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है। ठीक है, तो निम्न की सहायता से कैम का पार्श्व चित्र बनाइए। अब हमें क्या करना है, इसकी हेल्प से क्या करना है, कैम को डिजाइन करना है, एक कैम को डिजाइन करना है। पहला पॉइंट क्या दिया है, पहली कंडीशन इन्होंने दी है कि इसमें लिखा है इन्होंने कि कैम follower को समान वेग यानी कि यूनिफॉर्म वेलोसिटी से 70 डिग्री के घुमाव में 40 mm उठाती है, 40 mm उठाती है। दैट मींस क्या है, follower आपका 40 mm तक ऊपर जाएगा, 40 mm के ऊपर नहीं जाएगा, ये इसकी मैक्सिमम हाइट दे दी। ठीक है, दैट मीन जो भी डिजाइन हमारा होगा ये जो रहेगी ये 40 mm रहेगी, इसके ऊपर follower नहीं जाएगा, पहली चीज। दूसरा 70 डिग्री जो दिया है, 70 डिग्री क्या है, उठाती है, दैट मींस क्या है, ऊपर जा रहा है follower, उसका मतलब क्या है, एंगल ऑफ एसेंट है कितना, 70 डिग्री। आगे देखते हैं सेकंड पॉइंट क्या है, इसके पश्चात 40 डिग्री के घुमाव तक follower स्थिर रहता है। अब जहां पर follower स्थिर रहे उसको हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ ड्वेल बोलते हैं। तो एंगल ऑफ ड्वेल कितना दिया है, 40 डिग्री दिया है बच्चों। दो एंगल पता लग गए, एंगल ऑफ एसेंट कितना दे दिया, 70 डिग्री, एंगल ऑफ ड्वेल 40 डिग्री। आगे थर्ड पॉइंट दिया है, फिर 80 डिग्री के घुमाव में follower समान गति से अपनी पूर्व स्थिति पर आ जाता है। मतलब जहां से शुरू हुआ था अब वहीं पर वापस आ रहा है। अब तक तो ऊपर उठ रहा था, उसके बाद स्थिर हुआ, घूम रहा है एक ही प्लेस पे, एक ही पोजीशन पे। तीसरा क्या है, अब नीचे आ रहा है, तो क्या है, कितना है वो, 80 डिग्री तक नीचे आएगा। फिर क्या कह रहा है कि कैम के शेष 170 डिग्री के घुमाव में follower फिर स्थिर रहेगा। फिर से क्या हुआ, 170 डिग्री तक फिर से स्थिर रहेगा। आप इसको प्लस करेंगे, 70 प्लस 40 प्लस 80, 190 प्लस 170 कितना हो गया, 360। तो क्या हुआ, पूरा राउंड, पूरा चक्कर काटा follower ने, पूरा चक्कर काट रहा है, दैट मींस कैम पूरा घूम रहा है। क्वेश्चन तो ठीक है, ठीक है। अब क्या होगा, अब सिर्फ हमें डिजाइन करना है। अब देखो इसमें एक चीज और देखी दी है कि कैम का न्यूनतम अर्धव्यास 50 mm है। दैट मींस क्या है, न्यूनतम अर्धव्यास कितना है, 50 mm है, यानी कि बेस सर्किल कितना है, 50 mm उसका रेडियस है। इसकी हेल्प से क्या करेंगे हम, बेस सर्किल को डिजाइन करेंगे। अब कैम तो डिजाइन करना ही है, कैम डिजाइन करने से पहले इस क्वेश्चन को हम एक सॉफ्टवेयर की हेल्प से सीखेंगे जिसको हम बोलते हैं ऑटोकैड।
आज से पहले कभी किसी ने यूट्यूब पर ऐसे Cam को डिजाइन करना नहीं सिखाया जो ऑटोकैड पे ये सिखा दे कि Cam किस तरीके से डिजाइन हो रहा है। लेकिन एक्यूरेटली पेन पेपर से ज्यादा अच्छा है कि मैं आपको इस पर सिखाऊं। अब देखिए कैसे डिजाइन होगा ये। अब देखिए बच्चों, सबसे पहले क्या दिया था आपने, कुछ चीजें नोट कर ली मेरे साथ, क्या कि 40 mm कितनी है हाइट है, follower, follower 40 mm से ऊपर नहीं जाएगा। देखो अब, अब क्या है, यहां पे एक लाइन बननी स्टार्ट होगी बच्चों, ये एक लाइन बनी, ठीक है, यहां से एक सीधी लाइन बनाएगा, ये सीधी लाइन बनाई, कितनी है ये, ये 40 mm की मैंने लाइन बनाई सबसे पहले, ठीक है। यहां पे डायमेंशन दे देना, लाइन बनाना, उसके बाद यहां पे एक डायमेंशन दी 40 mm की, ठीक है। अब क्या होगा, नेक्स्ट मुझे एंगल ऑफ एसेंट कितना दिया है, 70 डिग्री। तो एक डिग्री को सबसे पहले बता दूं मैं एमएम कैसे ले रहा हूं, मैंने एक डिग्री को एक एमएम के बराबर माना है, एक डिग्री को एक एमएम के बराबर माना है। तो 70 डिग्री का मतलब क्या है, 70 एमएम। 80 डिग्री का मतलब क्या है, 80 एमएम। 40 डिग्री का क्या मतलब है, 40 एमएम, ठीक है। ये मैंने एक मिनिमम स्केल अपने हिसाब से ले लिया है, आप कुछ भी ले सकते हैं, जितना बड़ा स्केल लोगे उतनी ज्यादा कैलकुलेशन होगी, तो आसान से आसान स्केल लेना और इसे कितने भी पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए अब ये क्या है, ये 70 mm की एक लाइन बनाएगा क्योंकि एंगल ऑफ एसेंट इसी एरिया में बनने वाला है हमारा, तो ये 70 की लाइन बनी 70 mm की, ठीक है। इसको डायमेंशन लगा देते हैं यहाँ पे, अब ये 70 mm पूरा बताएगा। इसी तरह आपको पेंसिल से डिजाइन बनाना है मेरे साथ साथ, पेंसिल से ड्रॉ करते रहिएगा, ठीक है। ये पूरी 70 mm की एक लाइन बन गई। नेक्स्ट, अब एक लाइन आएगी, मेरा कितना है, मैंने देखा कि मेरा जो एंगल ऑफ ड्वेल है वो कितना है, 40 डिग्री है, 40 डिग्री है ना। अब एंगल ऑफ ड्वेल मेरा 40 डिग्री ये बनाएगा, देखो 40 डिग्री, 40 डिग्री का मतलब क्या है, 40 mm, तो 40 mm की एक लाइन बना दी यहां पर। सिंपल, बहुत आसान है ना, आपको भी ऐसी करना है। उसके बाद एंगल ऑफ डिसेंट कितना है, यहां तक तो क्या है, Cam ऊपर जाएगा, यहां से एंगल ऑफ ड्वेल है तो स्थिर रहेगा अपनी पोजीशन पे। उसके बाद नीचे आना शुरू होगा, कितने एमएम तक, 80 एमएम तक। तो 80 डिग्री किसके बराबर आया, 80 एमएम के, 1 डिग्री इक्वल टू 1 एमएम, ये मैंने स्केल लिया है। आगे देखते हैं, 80 एमएम की मैंने एक लाइन और बनाई, ठीक है। यहां पे इसको डायमेंशन दे देंगे और आप भी साथ साथ ऐसे ही बनाइएगा। देखो अब ये देगा 80 एमएम, ये दिया इसने 80 एमएम, ठीक है। अब इसको एक बॉक्स में कन्वर्ट कर लो, बंद कर दो इसको, एक बॉक्स बना लो जल्दी से, पेंसिल से एक बॉक्स बना लो। यहां पे इसको बंद करो, ये बना एंगल ऑफ एसेंट का बॉक्स, ठीक है, सिंपल। उसके बाद 40 एमएम का लॉक कर दो बॉक्स, ये बना एंगल ऑफ ड्वेल का बॉक्स। उसके बाद ये 80 एमएम वाला बॉक्स बना दो, जिससे क्या होगा, एंगल ऑफ डिसेंट चलेगा, इसमें follower नीचे की तरफ आएगा। उसके बाद क्या है, उसके बाद मैंने लाइन ली नहीं, क्यों नहीं ली?
इसलिए नहीं ली क्योंकि इसके बाद जो 170 डिग्री यानी कि 170 एमएम जो शेष बचा है वो रेस्ट ऑफ ड्वेल है, उसमें पोजीशन पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो इतना डायग्राम भी आप बनाएंगे तब भी ठीक है, अदरवाइज एक 170 एमएम की लाइन इसके आगे और खींच देना। अब देखो नेक्स्ट क्या होगा, मैंने क्या किया है, 70 एमएम को 7 पार्ट में डिवाइड किया है। दैट मींस 10-10 एमएम की 10 7 लाइनें मैंने यहां पर ली हैं, ये ली। आप इसे कितने भी पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, कोई बाउंडेशन नहीं है। जितने ज्यादा पार्ट में डिवाइड करोगे कैलकुलेशन उतनी ज्यादा करनी पड़ेगी, उतना ज्यादा पेंसिल से बनाने में दिक्कत आएगी। तो थोड़े बड़े ब्लॉक बनाओगे तो पेंसिल से आसानी से बनेगा, पॉइंट टू पॉइंट आसानी से मिलेगा। उसका रीजन है क्यों कम लेनी है, क्योंकि आपको क्या करना है, इसको स्ट्रेट लाइन में लाना है। अब जितने ज्यादा ब्लॉक्स बनाओगे स्ट्रेट लाइन लाने में उतनी ज्यादा दिक्कत होगी, तो छोटे ब्लॉक्स, कम ब्लॉक्स बनाना, ठीक है। सेम इसी तरह मैंने क्या किया, 80 एमएम को भी 10-10 एमएम में डिवाइड किया है, 8 हिस्सों में ये डिवाइड होगी आपकी यहां पर। अब क्या करना है बच्चों, अब मुझे सिंपल क्या करूंगा मैं, अब इसमें ब्लॉक्स बनाऊंगा। तो ब्लॉक्स बनाऊंगा तो 40 में कितने ब्लॉक्स बनेंगे, 40 को डिवाइड करूंगा मैं कितने से, जो इसमें आएगा लगभग 5.71 का ऑफसेट का ब्लॉक इसमें बनेगा। कितने बनेंगे, 7 ब्लॉक बनेंगे। देखो ये बना रहा है, ऑफसेट करेगा अभी और ब्लॉक्स बनाते जा रहा है। 2 3 4 5 6 और लास्ट 7, 7 बन गए। उसके बाद 40 के फिर से 40 में कितने बनाने हैं, 8 ब्लॉक्स, तो 8 5 जा 40, 5 5 एमएम के 8 ब्लॉक बनेंगे यहां पर। देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 बना दिए। अब क्या होगा, अब यहां से मैं क्या करूंगा, इन्हें पॉइंट टू पॉइंट मिलाना स्टार्ट करूंगा। उसी तरह क्या है, उसी तरह मेरा follower धीरे धीरे मूव कर रहा है यूनिफॉर्म वेलोसिटी से। यहां पर मेरा इस टाइम follower है अपनी जीरो पोजीशन पर, यहां पर एक follower है। कौन सा follower है, झूरदार follower है, यानी कि नाइफ एज follower यहां पर इस टाइम पर है जीरो पोजीशन पर, ठीक है। अब देखो किस तरह से मूव करेगा, यहां से एक मेरा पॉइंट होगा, फर्स्ट पॉइंट, सेकंड, ठीक है। अब मैं धीरे धीरे मेरा ये देखो follower ऊपर की तरफ मूव करेगा, ये जा रहा है, ये जा रहा है, ये गया, यहां पहुंचा। उसके बाद क्या होगा, अब ड्वेल रहने वाला है, ये 70 डिग्री का इसका ट्रेवल यहां पर पूरा हो गया, ये 70 डिग्री, 70 डिग्री तक दूरी अपनी तय कर चुका है, यानी कि एंगल ऑफ एसेंट आपका यहां पर कंप्लीट हो गया है। अब ये एंगल ऑफ ड्वेल तक मूव करेगा। एंगल ऑफ ड्वेल का क्या मतलब है कि 40 डिग्री तक ये स्थिर रहेगा, मूव तो करेगा लेकिन पोजीशन चेंज नहीं हुई। देखो पोजीशन कोई चेंज नहीं हुई। अब नीचे की तरफ आ रहा है, 80 डिग्री का रास्ता तय कर रहा है, समझ में आ रहा है। अब इसको बस हाईलाइट करके दिखाएंगे सिंपली, और ये आपका यहां पे अब Cam डिजाइन करने का वक्त हमारा आ गया, आपका ग्राफ कंप्लीट हो चुका है। इतना आसान है ये, ठीक है। बुक में बड़ा डिफिकल्ट करके दिया गया है, और इसी तरह आप हाईलाइट कर दीजिएगा पेन से या पेंसिल से, डार्क कर सकते हैं ताकि आपको दिखाने में, एग्जामिनर को देखने में आसानी हो, ठीक है।
ये जो बन रहा है आपका, ये बन गया है सिंपल आपका कंप्लीट चार्ट, ठीक है। अब यही चीज है, देखो 40 mm है तो ये हाइट भी कितनी होगी, 40 होगी, तो इससे मैं 40 बता दूंगा सिंपल। ये वाला ब्लॉक मेरा कितना है, 5 mm का, और ये है 5.71 mm का, तो बताएगा वो 5.71 mm, ठीक है। ये देखो 5.71 mm का ये था, और ये था मेरा 40 को 8 हिस्सों में डिवाइड करूंगा तो कितना आएगा, 5, बताएगा 5, ठीक है। एक ब्लॉक आपका 5 mm का रहेगा ये वाला, ये बता रहा है 5, ठीक है। तो ये कंप्लीट होता है यहां पर आपका डायग्राम। इसी तरह आपको डायग्राम पूरा अपनी कॉपी में बना लेना है। अब हम डिजाइन करेंगे Cam को इसकी हेल्प से। अब बहुत आसान हो गया है। देखो Cam को डिजाइन करने के लिए बच्चों करना क्या है, सबसे पहले क्या करना है कि एक बेस सर्किल बना लीजिए आप, एक बेस सर्किल बना लीजिए। ये एक बेस सर्किल है, ठीक है, ये इसका सेंटर है। अब बेस सर्किल के सेम एक्सिस पर मैंने माना कि जो मेरा follower है वो सेम एक्सिस पर है, सेम एक्सिस पर है follower. अब follower जो मूव करेगा इसके बाद ही करेगा। अभी ये तो बेस सर्किल बनाया है, अब बेस सर्किल मुझे पता है कितना है, 50 mm का, तो इसकी रेडियस कितनी है, ये ये है 50 mm, ये 50 mm, ठीक है। सिंपली अब मैं Cam को डिजाइन करना स्टार्ट करूंगा उसी चार्ट की हेल्प से। पहले अब देखो पॉइंट्स जो लगने हैं वो कैसे लगने हैं। यहां से मेरा Cam ऊपर की तरफ मूव, follower ऊपर की तरफ मूव करेगा। तो मैंने सिंपली क्या किया है, मैं ये ये वाला पार्ट जो है ये तो सबसे पहले जीरो पर है, अभी ये जीरो पोजीशन पर है, यहां पर, यहां ध्यान देना अभी स्टार्ट नहीं हुआ है मूव होना, तो वो वहीं पर है, अभी ये यहीं पर है, ये है जीरो पोजीशन सिंपल। अब यहां के बाद ऊपर उठना शुरू होगा तो इसकी इस तरह से कुछ डिजाइन होने वाला है ये। नेक्स्ट क्या होगा देखो, नेक्स्ट इसको इसको जो ये वाला जो हिस्सा है 5.71 इसको मेजर कर लो, तो आपको तो पता है पहले से कितना है 5.71 है, तो 5.71 को यहां पे आपने मेजर किया, अब आपने यहां पर नापा, यहां से कितना आया 5.71, सपोज आपका यहां आया, तो आपने यहां पर क्या किया, एक निशान लगा लिया, ठीक है। उसके बाद 5.71 इंटू टू, क्योंकि क्या हो गया, डबल हो गया, देखो देखो ये डबल हो गई, तो 5.71 into two, 5.71 into three, 5.71 into four, 5.71 into five, फिर 6, फिर 7, तो 5.71 की मल्टीप्लाई करते जाओ और निशान लगाते जाओ। उसी तरह से क्या होगा देखो, एक निशान आपका यहां लगेगा, एक निशान यहां लगेगा, एक निशान यहां लगेगा, मेजर यहीं से होने हैं सब, हाइट सबकी मेजर होनी है ये।
ये लग रहा है, ठीक है। उससे पहले तुम्हें क्या करना है, 70 डिग्री पर इसको एक बार डिवाइड भी कर लेना है। तो 70 डिग्री लगभग कहां आएगा, यहीं तो आएगा, 70 डिग्री यहां आएगा। तो अब क्या करना है तुम्हें, बस इस लाइन को मिलाना है। ये लाइन मिली 70 डिग्री तक, ठीक है। और इसको नीचे कर लो, एंगल मुझे कम लग रहा है थोड़ा सा, इसको थोड़ा और नीचे कर लेते हैं। थोड़ी सी टाइम की कमी है बच्चों, नहीं तो मैं तो इस चीज को भी आपको आसानी से बना करके दिखा सकता हूं। ये आएगा, ठीक है, तो ये आ गया। उसके बाद ये एंगल ऑफ एसेंट है आपका 70 डिग्री एंगल ऑफ एसेंट। इसके बाद क्या होने वाला है, एंगल ऑफ ड्वेल कितना, 40 डिग्री। तो 40 डिग्री कहां तक आ जाएगा आपका, लगभग यहां तक आ जाएगा। तो स्थिर रहेगा यहां तक Cam, ये रहा स्थिर 40 डिग्री तक। इसको चाहो तो डिवाइड कर सकते हो हिस्सों में, ताकि लाइन बनाने में आसानी रहे। इसको कितने हिस्सों में डिवाइड करोगे, 7 हिस्सों में, ये रहा। इसी तरह डिवाइड करना, ठीक है। उसके बाद क्या है, स्थिर है ये तो पूरा 40 डिग्री पूरा स्थिर है, तो इसको डिवाइड करने की जरूरत नहीं, बस लाइन बनाओ सीधी। या चाहो तो इसको 4 हिस्सों में डिवाइड कर सकते हो, दस दस एम एम के, 1 2 3 4 और एक है 5, ठीक है। देन अब क्या करना है, अब एंगल ऑफ डिसेंट है, तो एंगल ऑफ डिसेंट करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले ये मेजर की, ये कितनी होगी ये हम सब जानते हैं, कितनी, 40 एम एम। तो 40 एम एम पे एक आर्क सबसे पहले लगा दो, 40 एम एम पे। 40 एम एम का कोई आर्क लगभग देखो 80 डिग्री तो आपका डिसेंट है, दैट मींस क्या है, यहां तक ही मेरा पूरा ये आना है। अब 40 एम एम पे लगाया तो 40 एम एम लगभग आपका यहां आएगा कहीं, ठीक है। अब क्या करना है, 40 के बाद अब ये वाला यहां आ गया ना आपका follower, तो क्या आया, 5 एम एम नीचे आ गया। 5 एम एम का मतलब क्या है, 35 एम एम पे आ गया, तो 35 एम एम क्या होगा, 40 से कम होगा, तो यहां कहीं आएगा, ठीक है। इसको डिवाइड भी कर रखा है मैंने 8 हिस्सों में, 1 2 3 4 5 6 7 और 8। अब बस निशान लगाता जा रहा हूं ताकि मैं ज्वाइन कर सकूं इसको आसानी से। देन क्या आएगा, फिर 30 पर आएगा, 25, 20, ठीक है, ऐसे ही पूरा आते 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 आपका नीचे मिलता चला जाएगा और यहां पे आपका Cam डिजाइन होगा, ठीक है। इसी तरह से Cam डिजाइन होता है। ये हो गया आपका कितना, 170 डिग्री जो शेष बचता है, जो कि रेस्ट ऑफ ड्वेल है। ये हो गया आपका एंगल ऑफ एसेंट जो कि 70 डिग्री है, एसेंट है। ये आपका एंगल ऑफ ड्वेल है जो 40 डिग्री है, और ये एंगल ऑफ आपका डिसेंट है जो कितना है, 80 डिग्री है। तो यहां पर आपका यूनिफॉर्म वेलोसिटी से जो मूव कर रहा था आपका follower, वो टॉपिक खत्म होता है। अब आगे हम पढ़ेंगे HHM और ऑफसेट के बारे में।
तो बच्चों अब हम पढ़ेंगे Simple harmonic motion, ठीक है, S H M, S H and M. S से होता है सिंपल यानी कि सरल, हार्मोनिक यानी कि आवर्त, और मोशन यानी कि गति, ठीक। Simple harmonic motion, सरल आवर्त गति, बड़ा परेशान करता है टॉपिक। होता क्या है सबसे पहले ये समझते हैं। देखो जैसे एक पीरियोडिक मोशन होता है, इसमें क्या कि कोई भी चीज है वो अपने रेगुलर इंटरवल पर मोशन कर रही है, फिक्स्ड इंटरवल पे, फिक्स्ड टाइम में, उसको बोलते हैं एसएचएम। जैसे सपोज कोई घड़ी का पेंडुलम लटका हुआ है और मूव कर रहा है, टन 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 टन, क्या चल रहा है, फिक्स टाइम पे चल रहा है। जैसे सपोज एक लाइव एग्जांपल ले लेते हैं, मैं आपका डेली 24 घंटे में से एक घंटे आपको मशीन डिजाइन पढ़ाया था, ठीक है, लास्ट मंथ पढ़ाया, तो ठीक 7 बजे आपका लेक्चर मशीन डिजाइन का आ जाता था, ठीक है। 24 घंटे में क्या हो रहा है, ठीक ऑन टाइम जब वो सर्कुलेट सर्कुल सर्कल पूरा हो रहा है, क्या हो रहा है, ऑन टाइम क्या हो रहा है, लेक्चर टाइम पर आ रहा है। जैसे सपोज मैं अपने घर से 6 बजे निकलता था, 7 बजे आपका लेक्चर आ रहा है तो मैं 6 बजे निकला, 6 बजे घर से निकला, 6:05 पर कहीं पहुंचा, तो मैं डेली 6:05 पे वहीं पहुंच रहा हूं ना, 6:10 पे कहीं पहुंच रहा हूं और 6:15 तक स्टूडियो पहुंच रहा हूं जहां से आपका लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है। तो ये क्या है, सेम चीज। उसके बाद क्या हो रहा है, फिर मैं 7 बजे आपका लेक्चर कंप्लीट करने के बाद 7:05 तक स्टूडियो से निकल रहा हूं। फिर जहां मैं 7:05 पर था वहां मैं कब पहुंचूंगा, 7:15 तक पहुंचूंगा। तो अब 7:05 पे कहां हूं मैं, 7:05 पे मैं स्टूडियो के कहीं पास हूं, 7:10 पे मैं थोड़ा और दूर हूं, और 7:15 तक कहां हूं, अपने घर हूं। तो ये साइकिल मेरी डेली चल रही है ना, डेली साइकिल चल रही है और फिक्स टाइम पे चल रही है, रेगुलर इंटरवल हो रहे हैं, इसी को बोलते हैं Simple harmonic motion, सरल आवर्त गति, ठीक है। अब देखो इसमें पढ़ना क्या है, देखो इसमें Simple harmonic motion से हम लोग Cam को डिजाइन करेंगे। अब ये चीज तो बड़ी डिफिकल्ट है बुक में, कैसे करें, और पेन पेपर से हमें आपको करना है, मैं आपको दूसरे तरीके से कराऊंगा, किससे, ऑटोकैड से। अब देखो समझो इसको, सपोज कोई क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नोट कर लो जल्दी से सब लोग, उसके बाद डिजाइन करेंगे। क्वेश्चन नोट कर लो, 90 30 60, क्वेश्चन नोट कर लीजिए। एंगल ऑफ एसेंट आपको दिया है 90 डिग्री, एंगल ऑफ डिसेंट आपको दिया है, दिया है 60 डिग्री, एंगल ऑफ ड्वेल दिया है 30 डिग्री, ठीक है। follower मूव कर रहा है Simple harmonic motion से और नाइफ एज follower है, ठीक है। लिफ्ट हो रहा है 40 mm का।
ठीक है, ये मेरा क्वेश्चन है। जल्दी से पहले क्वेश्चन नोट कर लीजिए। लाइए मैं नोट करा देता हूं आपको। एंगल ऑफ एसेंट है, एंगल ऑफ ड्वेल दिया है, एंगल ऑफ डिसेंट दिया है, लिफ्ट दिया है कितना 40 mm। ठीक है, तो एंगल ऑफ एसेंट कितना दिया है बच्चों? एंगल ऑफ एसेंट क्वेश्चन में दिया है 90 डिग्री। एंगल ऑफ ड्वेल दिया हुआ है हमें क्वेश्चन में 30 डिग्री और एंगल ऑफ डिसेंट दिया है 60 डिग्री। ठीक है, ये कुछ वैल्यूज मुझे दी हैं। उसके बाद रेस्ट ड्वेल दिया है, रेस्ट ड्वेल दिया है, रेस्ट ड्वेल दिया है बच्चों 180 डिग्री। तो सबसे पहले आप ये जोड़िए कि 60 30 90 90 plus 90 180, 180 plus 180 360 degree. That means cam पूरा डिजाइन होगा जब हम डिजाइन करेंगे। ठीक है, अब रेडियस ऑफ कैम दे रखी है 40 mm। Radius of cam, radius of cam कितनी दे रखी है 40 mm। ये कुछ चीजें हमें दे दी है, बस इतना काफी है। क्वेश्चन किसी भी तरीके से बुक में क्वेश्चन तो उसी टाइप से लिखा हुआ मिलेगा जैसे इससे पहले क्वेश्चन लिखा हुआ था। ये मैंने गिवन गिवन क्वेश्चन से निकाल लिया है, इसी तरह से आपको निकाल लेना है और इतनी चीजें मोर देन इनफ है इस क्वेश्चन को करने के लिए। ठीक है, अब देखो आगे क्या करना है। ये देखो, सबसे सबसे पहले क्या करेगा, 40 mm की एक लाइन बनाएंगे। 40 mm की वही लाइन सिंपल जो अभी बनाई थी, सिंपल उसी को बनाएंगे। देखो एक ही लाइन बनाई 40 mm की, ठीक है, ये लाइन बनी आपकी 40 mm की, तो लिफ्ट आ गया, टोटल लिफ्ट आ गया 40 mm, यानी कि follower 40 mm से ऊपर नहीं जाएगा। आगे देखते हैं, आगे मैंने एक 90 mm की लाइन बनाई, इसमें भी मैं वही सेम स्केल लेकर के चल रहा हूं, एक mm बराबर है एक डिग्री के। दूसरा बनाई मैंने 40 12 बनाया 30 डिग्री का, दैट मीन्स 30 mm की लाइन, 30 mm बना दी 30 mm। ठीक है, आपको भी सेम ऐसे इसी तरीके से कॉपी में बनाते हुए चलना है मेरे साथ। उसके बाद नेक्स्ट बनने वाली है एंगल ऑफ डिसेंट, यानी कि 60 डिग्री की लाइन, तो 60 डिग्री यानी कि 60 mm की लाइन, 60 mm ये बनी हमारी 60 mm की लाइन। अब क्या करोगे, इसको बॉक्स में बनाओगे। सबसे पहले इसको बॉक्स बना दो, बॉक्स बना दिया इसको, ठीक है, ठीक है, एक बॉक्स बन गया हमारा, यानी कि एंगल ऑफ एसेंट कहां होगा, यहीं पर होगा। देन ड्वेल रहेगा यहां पर, स्थिर रहने वाला है। उसके बाद एंगल ऑफ डिसेंट रहेगा, सेम एंगल ऑफ डिसेंट का बॉक्स हमारा ये बन गया, ठीक है। अब देखो क्या होगा, अब Simple harmonic motion के लिए आपको क्या करना है, आपको क्या करना है बच्चों, ये अगर आपकी 40 mm की लाइन है तो आपको 20 mm पे इसका मिड पॉइंट आएगा, यहां कहीं 20 mm पे आपको 20 mm का यहां से मेजर करके 20 mm का एक सेमी सर्किल बना लेना है पूरा। यहां पे कंपास रखना और पूरा इसको घुमाना, तो आपका एक बेस सर, इसका जो आ, सेमी सर्किल है वो तैयार हो जाएगा, ठीक है। किस तरीके से बताया मैंने उसी तरीके से बनाना है, 20 mm का, इस तरीके से नहीं बनाना क्योंकि कॉपी में ट्रिम नहीं होता, सॉफ्टवेयर में ट्रिम हो जाता है, ठीक है। ये गलत हो गया था मेरे से, अभी सही करते हैं इसको, अभी कंप्यूटर महाशय इसको सही करेंगे, ठीक है। अब देखो इसको हाफ सेमी सर्किल बनाएंगे तो यहां से इसको ट्रिम कर दिया मैंने, ये आपको सिर्फ सेमी सर्किल ही बनाना है कॉपी में, ठीक है। अब क्या करूंगा मैं, इसको छह पार्ट में डिवाइड करूंगा इस सेमी सर्किल को, यानी कि पहली लाइन मेरी गई 90 डिग्री की, उसके बाद पहली 30, 60, 90, उसके बाद 110, देन 150, 120, देन 150, देन 180, पूरा 180 का सेमी सर्किल बनता है, तो वो कंप्लीट हो जाएगा। आगे देखते हैं, देखो ये लाइन बनी मेरी 30 डिग्री पर, ये 30 डिग्री, ठीक है, 30 डिग्री, 60 डिग्री, 120 डिग्री, देन एक 150 डिग्री, और ये 180 डिग्री की बनी हुई है, बनाने की जरूरत नहीं है। ये बाहर वाला पोर्शन आपको नहीं बनाना, आपको सिर्फ यहां तक बनाना है, सेमी सर्किल के पॉइंट तक, ठीक है। ये पोर्शन आपका तैयार हुआ। अब आपको नेक्स्ट पॉइंट क्या करना है, आपको जो हमने लास्ट टॉपिक पे डिवाइड किया था इसको, आपको इसमें डिवाइड करने के लिए ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। आपको क्या करना है, इस वाले पॉइंट से एक लाइन खींच दीजिए यहां तक, देन यहां तक, फिर एक इस पॉइंट से लाइन खींचिए यहां तक, उसके बाद यहां तक, इसको इस तरह से डिवाइड करिए। देखिए जिस तरह से ये कर रहा है, मैंने इसमें आपको पूरा करके दिखा दिया है। देखिए ठीक है, सेकंड पॉइंट देखिए, थर्ड, ये तो यहीं से हो जाएगा, ठीक है, देन फोर्थ, देन फिफ्थ, ये डिवाइड कर रहा है, ठीक है। उसके बाद आगे देखिए, अब मुझे इसके लिए आगे एक रेफरेंस लेना था तो मैंने ये लाइन बनाई है, आप डायरेक्ट स्केल से बना लीजिएगा, ये मैंने हटा दिया उसके बाद, ठीक है। देखो दो, तीन, चार और ये पांच, पांच लाइन मेरी ये तैयार हो गई, ठीक है। ये मैंने डिलीट कर दी है, आपको तो बनानी नहीं है ये, ठीक है, ये बीच वाली लाइन बनानी नहीं है क्योंकि डुअल पे तो वैसे भी स्थिर है, डुअल में कोई मूवमेंट होनी नहीं, ये लाइन बनाने की जरूरत है ही नहीं। अब देखो उसके बाद क्या करूंगा मैं, इसको डिवाइड करूंगा नब्बे को, नब्बे को मैंने डिवाइड किया छह हिस्सों में, छह हिस्सों में डिवाइड किया, दैट मींस पंद्रह पंद्रह एमएम की लाइनें हैं बच्चों, ये पंद्रह पंद्रह एमएम की लाइन बनानी है आपको भी, पंद्रह एमएम, पंद्रह एमएम, पंद्रह एमएम, पंद्रह एमएम, ऐसे नब्बे एमएम तक आपको लाइन बनाते रहना है। देखिए ये बन रही है लाइन, छह हिस्सों में डिवाइड हो गया। सिंपल इसमें भी, इसमें करना है, इसको छह हिस्सों में डिवाइड करेंगे साठ एमएम को, तो दस दस एमएम की लाइन बना लीजिए। Simple harmonic motion में क्या होता है, यूनि, यूनि, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से जब follower मूव करता है तो क्या होता है कि धीरे धीरे ऊपर जाता है, धीरे धीरे नीचे आता है। लेकिन Simple harmonic motion में ऐसा नहीं होता, धीरे धीरे ऊपर जाता है, एकदम से नीचे आता है। वही चीज होगी यहां पर। देखो अब क्या करना है, अब अब हमारा follower धीरे धीरे मूव करना शुरू करेगा ऊपर की तरफ। ये देखो पहले follower जीरो पोजीशन पे है अपनी, इसको चाहो तो नंबरिंग भी दे सकते हो, क्या zero one two three four five six, book में दी है ना आपको डराने के लिए, बहुत सारे नंबर तो आपको बुक में इसीलिए लिख दिए जाते हैं ताकि आप डरें, है ना, टोम से डरें, मशीन डिजाइन से डरें। तो क्या करेगा, यहाँ पे one two three four five six लिख देगा और यहाँ पर एबीसीडी लिख देगा, है ना, बीच में वो जगह नहीं बचती, नहीं तो दो चार पोएम भी लिख दे ताकि और डरे आप, है ना, बीच में लिख सकते हैं यहाँ पर मछली जल की रानी है, ठीक है। अब देखो ये क्या हुआ, इसी तरह से इसमें Simple harmonic motion में क्या कर रहा है, मूव करेगा follower आपका, धीरे धीरे ऊपर जाएगा, यहां से धीरे धीरे ऊपर जाएगा और उसके बाद ड्वेल पे स्थिर हो जाएगा। अब क्या है, अब ये 60 mm की लाइन है, 60 डिग्री है, तो थोड़ा तेजी से नीचे आएगा, देखो ये नीचे आएगा। अब इसमें किस तरह तरीके का पाथ पाथ बनता है एसएचएम में, अब बुक में आपको ये नजर आ रहा होगा एज इट इज बन करके कैसा दिखता है। देखो अभी बनाते हैं।
पाथ को थोड़ा सा हाईलाइट करके दिखाएंगे कॉपी में भी, ताकि एग्जामिनर को ढूंढने में ज्यादा मशक्कत ना करनी पड़े, मेहनत ना करनी पड़े। तो आप दिखा देंगे हाईलाइट करके, ठीक है, पेन से दिखाइएगा, किसी स्केच से दिखाइएगा, ताकि उन्हें पता लगे कि हाँ आपने कोई पाथ बना करके दिखाया है, ठीक है। तो इसी तरह से Simple harmonic motion में क्या कर रहा है, Cam मूव कर रहा है बच्चों, ठीक है। अब देखो, अब काम बचता है क्या, इसको डिजाइन करने का Cam को। सिंपल क्वेश्चन तो यहां पर आपका खत्म हो गया। अब क्या करना है, बस इसको डिजाइन करना है। डिजाइन करेंगे, 90 डिग्री तक क्या रहेगा, एंगल ऑफ एसेंट, 30 डिग्री तक ड्वेल स्थिर रहेगा, 60 डिग्री तक एंगल ऑफ डिसेंट रहेगा। देखो यहां क्या करेंगे, एक सर्किल बनाएंगे पहले, ठीक है, एक सर्किल बनाया। अब क्या करना है, अब ये कितने एमएम का सर्किल है ये तो हम सब जानते हैं। कितने एमएम का है सर्किल, 40 एमएम का सर्किल है बच्चों, ठीक है, कितना है, 40 एमएम का। यहां कहीं इसका सेंटर होगा और ये कितना है, 40 एमएम है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्या करना है, अब मुझे कितना दिया है, एंगल ऑफ एसेंट दिया है कितना, मैं मान लेता हूं कि इसकी सेम एक्सिस पर ही क्या है, follower है। कौन सा follower है, नाइफ एज follower है, झूठदार follower लगा हुआ है। अब क्या करना है मुझे, धीरे धीरे एंगल ऑफ एसेंट शो करना है। एंगल ऑफ एसेंट शो करने के लिए क्या करेंगे आप, मेजरमेंट करना शुरू करेंगे बच्चों। यहां से पहले इस पॉइंट की मेजरमेंट, पहले तो जीरो है, देन यहां तक की मेजरमेंट, यहां मेजर करना है, यहां मेजर करना है, यहां मेजर करना है, इधर और इधर। पहले 90 डिग्री पूरा बनाना। 90 डिग्री कहां तक आएगा, 90 डिग्री में डिवाइड करो उसको, तो 90 डिग्री कहां तक आएगा, हम सब जानते हैं 90 डिग्री सबसे ज्यादा आसान होता है, सब जानते हैं। एंगल सबसे पढ़ते हैं ना, तो सबसे पहले 90 डिग्री बनाना सीखते हैं हम लोग, सबसे ज्यादा आसान होता है ना। तो ये बनाया 90 डिग्री को कितने पार्ट में डिवाइड किया हुआ है हमने यहां पर, उतने ही पार्ट में इसको डिवाइड कर लो। कितना किया हुआ है, 1 2 3 4 5 6, तो 6 हिस्सों में 90 डिग्री को डिवाइड किया मैंने। कर लो डिवाइड, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 और एक 6, ठीक है, 6 हिस्सों में मैंने इसको डिवाइड कर दिया। अब वहां से मेजर करता रहूंगा, यहां से मेजर करता रहूंगा, यहां मेजर करता रहूंगा बच्चों, और वहां पर आर्क लगाता रहूंगा। सिंपल, बड़ा आसान है। सिर्फ क्या करो, मेजर करो। मेजर किया सपोज, तो यहां पर रखना, उसके बाद जो भी आएगा ना उसको यहां पर रखना और एक आर्क लगाना, फिर एक आर्क लगाना, 2, फिर 3, फिर 4, फिर 5, फिर 6।
इस तरह से आपके आर्क लगेंगे, इस तरह से आर्क लगेगा आपका, ठीक है। देन आप क्या करना है, अब हमें पता है कि क्या 30 डिग्री का क्या है, एंगल ऑफ ड्वेल है, तो 30 डिग्री कहां तक आएगा, लगभग यहां तक आ जाएगा हमारा। 30 डिग्री यहां तक आ गया तो स्थिर है, स्थिर है तो कैसे घूमेगा, ऐसे घूमेगा, सिंपल, बड़ा आसान है ये तो। एंगल ऑफ ड्वेल सबसे ज्यादा आसान होता है, स्थिर रहता है ना, कुछ करना नहीं पड़ता। उसके बाद क्या करना है हमें कि हमें एंगल ऑफ डिसेंट बनाना है, और एंगल ऑफ डिसेंट कितना है, 60 डिग्री, तो 60 डिग्री कहां तक आएगा, यहां तक आएगा लगभग, ठीक है ना। और इसको अच्छे से मेजर करके बनाइएगा आप लोग, डी से, डी से मेजर करके बनाना इसको, तो और अच्छा बनेगा। यहां तक आएगा, यहां तक आएगा। तो इसमें क्या करोगे, मेजरमेंट कैसे लोगे इसकी, सबसे बड़ा, देन उससे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा। अब जैसे सबसे बड़ा मेजर किया, सबसे बड़ा मेजर करने के बाद क्या करना है, यहां पर सिंपल आर्क लगा देना, ठीक है। इसको हिस्सों में भी डिवाइड कर सकते हो या डायरेक्ट आर्क लगाना, ठीक है। उसके बाद छोटा, देन छोटा, देन देन, ये यहां तक आपका आ जाएगा बच्चों। इसी तरह से आपका कैम डिजाइन होता है, ठीक है, इसी तरह से कैम डिजाइन होता है। तो Simple harmonic motion ये है आपका, बहुत ही आसान है। बस इस वीडियो को बार बार देख लेना, एग्जाम से पहले देख लेना, सारे क्वेश्चंस बहुत बड़ी ही आसानी से आपके सॉल्व हो जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लेक्चर को लाइक कर दिया करिए, कमेंट करते रहा करिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, सी यू, बाय बाय। और उससे पहले एक चीज और कि एग्जाम आ रहे हैं तो होपलेस मत होना, ठीक है। दूसरी चीज, स्टेप बाय स्टेप स्टडी करना। हम क्या करते हैं, बहुत सारी चीजें एक साथ इकट्ठी करके लेकर के बैठ जाते हैं कि आज टोम भी पढ़नी है, एमडी भी पढ़नी है और चार सब्जेक्ट और रख रखे हैं ये भी पढ़ने हैं। नहीं, स्टेप बाय स्टेप एक एक सब्जेक्ट उठाना, पेशेंस रखना, सारा कवर अप हो जाएगा, अभी काफी टाइम है। तो स्टेप बाय स्टेप स्टडी आपको फॉलो करनी है, ठीक है। ओके, मिलते हैं, बाय बाय।